कभी गांधी परिवार के बेहद करीबी रहे Natwar Singh ने अपनी किताब में किए गए खुलासों से न केवल कांग्रेस बल्कि यूपीए सरकार पर तमाम सवालिया निशान लगा दिए हैं। सियासी बवंडर खड़ा करने वाली इस किताब में सबसे ज्यादा निशाने पर रही कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi. अब Sonia Gandhi ने Natwar Singh पर पलटवार करते हुए कहा है कि वो इस तरह के आरोपों से आहत नहीं हैं और जब खुद किताब लिखेंगी तब तमाम सच्चाइयां सामने आ जाएंगी। Sonia Gandhi ने कहा, मुझे इनसे कोई तकलीफ नहीं होती क्योंकि मुझे इन सब की आदत पड़ चुकी है। मैं खुद किताब लिखूंगी और तब हर व्यक्ति सच्चाई जानेगा। मैं किताब लिखने को लेकर गंभीर हूं और लिखूंगी। गौरतलब है कि अपनी आने वाली किताब one life is not enough में पूर्व विदेश मंत्री ने न केवल विदेश मंत्री के अपने कार्यकाल के दौरान के तमाम अनुभव लिखे हैं, बल्कि गांधी परिवार और खासकर Sonia Gandhi की राजनीतिक सफर के बारे में तमाम बातें भी लिखी हैं। Natwar Singh ने किताब में लिखा है, साल 2004 में Sonia Gandhi ने अंतरात्मा की आवाज सुनकर नहीं बल्कि अपने बेटे राहुल गांधी के कड़े ऐतराज के बाद प्रधानमंत्री बनने से इनकार किया था। राहुल गांधी ने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि उन्हें डर था कि अगर Sonia Gandhi प्रधानमंत्री पद स्वीकार कर लेंगी तो उनके पिता और दादी की तरह उनकी भी हत्या की जा सकती है। Natwar Singh ने यह भी दावा किया है कि यूपीए सरकार के दौरान कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi सरकारी फाइलों को अपने यहां मंगाती थीं। किताब में पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के मीडिया सलाहकार संजय बारू के आरोपों का समर्थन करते हुए Natwar Singh ने कहा कि सोनिया की पहुंच सरकार की तमाम अहम फाइलों तक थी और सारे जरूरी फैसले 10 जनपथ पर लिए जाते थे। Natwar Singh के मुताबिक पार्टी पर Sonia Gandhi का नियंत्रण इंदिरा गांधी से ज्यादा था। उनकी हर बात पार्टी के लिए कानून थी। Natwar Singh के खुलासों पर सरकार के साथ ही कांग्रेस के सहयोगी भी मुहर लगा रहे हैं।
ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी का ब्रांड न्यू एम्बेरसमेंट है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि एक के बाद एक जिस तरह से इनका रिजेक्शन हुआ, आइसोलेशन हुआ, अब एम्बेरसमेंट।
Natwar Singh जी देश के बहुत ही सुशिक्षित और विद्वान राजनेता हैं। नेहरू परिवार से 1944 से जवाहरलाल जी के समय से संबद्ध रहे हैं। इंदिरा जी के समय भी रहे, राजीव जी के समय रहे, सोनिया जी के समय रहे। वो कोई गलत और क्षुद्र बात नहीं लिखेंगे। जो कुछ उन्होंने लिखा है अवश्य सच लिखा है और उस पर गंभीरता से विचार करना।
अब वो ज्ञान उनका जो निकला है तो वो कह रहे हैं, तो इतिहास की बात कह रहे हैं तो, और आदमी तो संजीदा है Natwar Singh, लेकिन हर चीज का जिनका कोई वास्ता इस देश से नहीं है, लोग तो फांसी चढ़ गए हैं। त्याग तो इस देश में बहुत से लोगों का, लेकिन आपको त्याग कहीं एक ही एक दो जगह ही दिखता है, इसका क्या इलाज है?
हालाँकि Natwar Singh के खुलासों को खारिज करते हुए कांग्रेस ने कहा कि 10 साल के बाद ऐसी बातें करके वो केवल अपनी किताब बेचना चाहते हैं।
कि अगर सच होता और कोई गंभीर बात होती तो Natwar Singh का दायित्व बनता था कि वो पहले आके बोलते। आज जब वो चौरासी साल के हो गए हैं और अब वो पता नहीं कौन सा राजनीति में अगला पड़ाव देख रहे हैं, तो वो इस तरह की बात करें तो मैं समझती हूँ बहुत गिरी हुई बात की है। उन्होंने इंसानियत के स्तर पर जो रिश्ते होते हैं, बेशक वो राजनीति हो या व्यक्तिगत रिश्ते हों, उनको बहुत ठेस पहुंचाई।
उधर पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने अपने कैबिनेट सहयोगी रहे Natwar Singh की इन बातों को खारिज कर दिया है कि सरकारी फाइलें Sonia Gandhi के घर जाती थीं। Natwar Singh मनमोहन सिंह की सरकार में विदेश मंत्री थे और इराक के अनाज के बदले तेल घोटाले में नाम आने के बाद सरकार से इस्तीफा दे दिया था। बाद में उन्हें कांग्रेस पार्टी भी छोड़नी पड़ी थी। शैलेंद्र मिश्र और अनुज यादव के साथ ऋषि कुमार, DD News, दिल्ली।